Hello friends, N B T lifestyle में आपका स्वागत है। आज हम आपको कपूर और मुल्तानी मिट्टी से फेस पैक बनाने का एक आसान सा तरीका दिखाने जा रहे हैं। पूजन सामग्री में पाया जाने वाला कपूर चेहरे पर होने वाले पिंपल्स, दाग धब्बों, झुर्रियों और दूसरी स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए जादू का काम करता है। कपूर में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कि सनबर्न, रेडनेस और ईचिंग को दूर करने में भी मदद करते हैं। ये फेस पैक लड़के और लड़की दोनों की स्किन पर बखूबी काम करता है। आइए जानते हैं इसे बनाने का आसान सा तरीका। इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको चाहिए दो बड़े चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक बड़ा कपूर का टुकड़ा। आप चाहें तो एक चम्मच कपूर का तेल भी ले सकते हैं, एक बड़ा चम्मच गुलाब जल। एक कटोरी में दो बड़े चम्मच मुल्तानी मिट्टी लें। अब इसमें एक कपूर की क्यूब को डाल दें। आप चाहें तो इसे पीस कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच गुलाब जल मिलाएं। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह मिक्स कर लें। Multani mitti black heads, white heads, blemishing, pimples और उनके दाग धब्बों को दूर करने में मदद करती है। चेहरे पर होने वाले पिंपल से छुटकारा दिलाने के लिए कपूर को बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। इसी तरह गुलाब जल लगाने से चेहरे की रेडनेस कम होती है और उसे ठंडक मिलती है। आपका होममेड फेस पैक तैयार है। अब देखते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले अपने चेहरे को साफ पानी से धो लें। अब फेस पैक को अच्छी तरह पूरे चेहरे पर लगा लें। आप इस पैक को हाथों और पैरों की रंगत निखारने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। पंद्रह मिनट के लिए इस पैक को छोड़ दें और इसके बाद गुनगुने पानी से धो लें। साफ कपड़े से पोंछने के बाद एक अच्छा मॉइस्चराइज़र लगा लें। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो गुलाब जल की बजाय नारियल तेल या शहद का यूज़ भी कर सकते हैं। तो मुल्तानी मिट्टी से बने इस स्मार्ट फेस पैक का आइडिया अगर आपको पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइए। इसे अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें।